खेसारी लाल यादव के राइटर अखिलेश कश्यप कह रहे हैं कि अगर Vishal Singh गोरा है तो उसको लंदन चले जाना चाहिए, उसको भारत में रहने की कोई जरूरत नहीं है। अगर हम काले हैं तो हम इसी में खुश हैं, हमको अपने रंग रूप से कोई शिकायत नहीं है, हम इसी में ठीक हैं, हमको लोग ऐसे ही प्यार करते हैं, मेरे लोग हमको ऐसे ही पसंद करते हैं, इसलिए हमको रंग रूप से कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। हम अपने भाइयों के लिए, अपने फैंस के लिए, अपने चाहने वालों के लिए ऐसे ही राजा हैं। बाकी भोजपुरी इंडस्ट्री का दुर्भाग्य है कि हम लोग किसी के रंग रूप बॉडी पर टिप्पणी कर रहे हैं और ऐसी बातों को लेकर विवाद कर रहे हैं। इतना ही नहीं, खेसारी के राइटर अखिलेश कश्यप कह रहे हैं कि Vishal Singh जानबूझकर ये सब कर रहा है क्योंकि वो अच्छे से जानता है कि अगर वो हम लोगों के ऊपर बोलेगा तो उसको टीआरपी मिलेगी, उसके वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोग देखेंगे, इसलिए वो अपना चेहरा चमकाने के लिए जानबूझकर भोजपुरी इंडस्ट्री में विवाद करा रहा है, जिसका खामियाजा उसको और वो जिसके दम पर ये सब कर रहा है, बोल रहा है, उसको यानी पवन सिंह को एक न एक दिन भुगतना पड़ेगा। बाकी अखिलेश कश्यप ने कहा कि हम लोग खेसारी लाल यादव के साथ काम करते हैं, उनके साथ रहते हैं, उनके लिए गाना लिखते हैं, इसलिए उनके बारे में कोई कुछ बोलता है तो हम लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, इसलिए हम लोग भी कुछ न कुछ बोल देते हैं, वरना हम लोग विवाद करना नहीं चाहते हैं। इसलिए इस वक्त हम लोग बिल्कुल शांत हैं, हम लोग को कोई विवाद नहीं करना है, इसलिए हम लोग शांति से अपना काम कर रहे हैं। लेकिन जिस दिन दिमाग घूम जाएगा उस दिन उठेंगे और फिर से बहुत कुछ बोल देंगे। और राइटर अखिलेश कश्यप ने ये बात तब कही जब एक पत्रकार ने अखिलेश कश्यप से पूछा कि आप लोग भोजपुरी इंडस्ट्री में आखिर ये सब कर क्या रहे हैं। बाकी खेसारी के राइटर ने अपने निजी इंटरव्यू में क्या कुछ कहा है ये हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से समझाते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta junction. Writer Akhilesh Kashyap Khesari Lal Yadav के वो टीम मेंबर हैं जो खेसारी के बेहद करीबी हैं, जिन्होंने खेसारी लाल यादव को कई हिट गाने लिख कर दिए हैं और वो सारे के सारे गाने खूब बवाल मचाए हैं। बाकी आपको बता दें कि अखिलेश कश्यप का अन्नपूर्णा फिल्म नाम का एक म्यूजिक कंपनी है, जिस कंपनी से खेसारी लाल यादव के कई गाने आ चुके हैं। इतना ही नहीं, अखिलेश कश्यप न सिर्फ खेसारी लाल यादव के लिए गाना लिखते हैं, बल्कि अखिलेश कश्यप हिट मशीन खेसारी लाल यादव के लिए इस कदर समर्पित हैं कि जो भी लोग खेसारी को उल्टी सीधी बातें बोलते हैं या खेसारी के खिलाफ इंटरव्यू देते हैं तो अखिलेश कश्यप उन सारे लोगों की खटिया खड़ी कर देते हैं। यानी खेसारी लाल यादव तो अपने काम में व्यस्त रहते हैं, लेकिन खेसारी के विरोधियों को जवाब देने का काम ज्यादातर अखिलेश कश्यप ही करते हैं और कभी-कभी उनके मैनेजर विवेक सिंह भी करते हैं। लेकिन हम बात करेंगे अखिलेश कश्यप के बारे में, जो बात-बात पर खेसारी लाल यादव के विरोधियों को जवाब देने के लिए सोशल मीडिया पर लाइव आ जाते हैं, जो खेसारी लाल यादव के पक्ष में पवन सिंह और उनकी टीम के लोगों को बहुत कुछ बोल जाते हैं, जो अपने सोशल मीडिया पर विवादित पोस्ट करके विवाद को बढ़ावा देते हैं। लेकिन बनारस वाले मीटिंग के बाद से अखिलेश कश्यप एकदम शांत नजर आ रहे थे, ना कोई इंटरव्यू दे रहे थे और ना ही सोशल मीडिया पर अखिलेश कश्यप लाइव आ रहे थे और ना ही कोई विवादित पोस्ट कर रहे थे। लेकिन लंबे समय के बाद खेसारी के राइटर अखिलेश कश्यप का एक इंटरव्यू सामने आया है, जिसमें अखिलेश कश्यप कह रहे हैं कि Vishal Singh को जितना बोलना है बोल ले, हमको जितना बोलना था हम बोल दिए, वो मेरे भाई की तरह है, उसको हम अच्छे से समझा दिए हैं, उसको समझना होगा तो समझेगा, नहीं समझना होगा तो नहीं समझेगा, लेकिन अब हम लोग कुछ नहीं बोलेंगे। इसके बाद जब पत्रकार ने अखिलेश कश्यप से पूछा कि खेसारी लाल यादव के लिए कहा जाता है कि खेसारी जब इतने बड़े स्टार थे तो उनको बिग बॉस के घर से एक हफ्ते के अंदर क्यों निकाल दिया गया था, इसका जवाब देते हुए खेसारी के राइटर ने कहा क्योंकि बिग बॉस के घर में गाली गलौज करना होता है, जो कि खेसारी लाल यादव के संस्कार में है ही नहीं। खेसारी कभी गाली गलौज करते ही नहीं है, उनको कभी ऐसे माहौल में रखा ही नहीं गया है, उनकी परवरिश ही ऐसी नहीं हुई है, इसलिए उनको एक हफ्ते के अंदर निकाल दिया गया था। ना कि खेसारी इसलिए निकाल दिए गए थे क्योंकि उनके फैन फॉलोइंग्स कम है। बाकी अगर किसी को लगता है कि खेसारी लाल यादव स्टार नहीं है, उनके फैन फॉलोइंग कम है, तो पवन सिंह और खेसारी लाल यादव का मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर स्टेज शो करा के देख लिया जाए कि किसके स्टेज शो में ज्यादा भीड़ होती है, उसी दिन पता चल जाएगा कि असल स्टार कौन है और किसकी फैन फॉलोइंग कितनी है। उसके बाद पत्रकार अखिलेश कश्यप से पूछता है कि आपसे ही लोगों को दिक्कत क्यों होती है, आपकी वजह से ही विवाद क्यों होता है, आपके ऊपर ही गाना चोरी करने का आरोप हमेशा क्यों लगाया जाता है, जबकि भोजपुरी इंडस्ट्री में आपकी तरह और भी राइटर्स हैं। अखिलेश कश्यप ने जवाब देते हुए कहा कि जब मेरे गाने मार्केट में ज्यादा बजेंगे, मेरे गानों को लोग ज्यादा प्यार करेंगे, तो विवाद किससे होगा? मेरा नाम भोजपुरी इंडस्ट्री में आगे बढ़ेगा तो लोग कंपटीशन किससे करेंगे? लोग कहते हैं कि जिस पेड़ पर ज्यादा फल होता है उसी पेड़ पर ज्यादा ढेला चलता है, इसलिए लोगों को मुझसे और मेरे गानों से दिक्कत होती है, इसलिए लोग कभी-कभी मेरी आलोचना करते हैं तो कभी मेरे ऊपर गाना चोरी करने का आरोप लगाकर मुझे बदनाम करते हैं। बाकी जो लोग मेरे और खेसारी लाल यादव के नाम पर विवाद करते हैं वो सब टीआरपी के लिए करते हैं। वो जानते हैं कि मेरे ऊपर या खेसारी लाल यादव के लिए वो कुछ बोलेंगे तो उनको ज्यादा से ज्यादा लोग सुनेंगे। बाकी अब देखना होगा कि अखिलेश कश्यप के एक लंबे टाइम बाद वाले इंटरव्यू पर पवन सिंह के लोगों का क्या कुछ रिएक्शन आता है। बाकी इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।